नमस्कार, स्वागत है आप सभी का AB star news में और मैं हूं आपके साथ जुबैर चौधरी। वक्त तो चला है हमारी देवभूमि का, जहां सबसे पहले बात करेंगे चंपावत की। आपको बता दें कि सीएम PUSHKER SINGH DHAMI चंपावत दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ तिरंगा यात्रा निकाली। सीएम PUSHKER SINGH DHAMI बीते दिन चंपावत दौरे पर हैं। अपने चंपावत अपने चंपावत दौरे पर से पहले सीएम PUSHKER SINGH DHAMI ने खटीमा में शहीद स्थल पर आयोजित HarGharTiranga कार्यक्रम में शिरकत की, जहां मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड राज्य निर्माण के लिए हुए शहीदों को श्रद्धांजलि दी। वहीं स्कूली छात्रों ने तिरंगा यात्रा निकाली। इस रैली में सीएम धामी ने हिस्सा लिया। सीएम PUSHKER SINGH DHAMI ने चंपावत के लोहाघाट स्थित आश्रम में मायावती में बीजेपी के कार्यकर्ता और आश्रम के पदाधिकारियों के साथ हर घर तिरंगा यात्रा निकाली। इस दौरान भारत माता की जय, वंदे मातरम और जय हिंद के नारे मायावती आश्रम का के परिसर इन सभी नारों से गूंज उठा और इस दौरान बच्चों में खासा उत्साह देखने को मिला। रिटर्न में बात कर लेते हैं उत्तरकाशी की, जहां आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम के तहत सभी लोगों को हर घर तिरंगा लगाने के लिए जागरूक किया गया। देश को आज़ादी मिले 75 साल पूरे हो गए हैं। आज़ादी के इस जश्न को मनाने के लिए पूरे भारतवर्ष में इस साल आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। इस दौरान देश भर में कई सांस्कृतिक और कार्यक्रम और का आयोजन किया जा रहा है। आज़ादी के अमृत महोत्सव में देश भर में देशभक्ति की भावनाओं को जागृत करने के लिए उद्देश्य के साथ आज़ादी के अमृत महोत्सव पर HarGharTiranga अभियान के तहत यमुनोत्री हाईवे पर कार्यदायी संस्था रानी कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड के पदाधिकारियों और कर्मचारियों ने बैंड बाजे के साथ 24 किलोमीटर तक भारत माता की जय और वंदे मातरम के जयकारों के साथ तिरंगा यात्रा निकाली। इसके साथ ही कंपनी के project manager Shri G S Reddy ने लोगों को अपने घरों पर राष्ट्रीय ध्वज लगाने की अपील की।
ब्रिटेन में बात कर लेते हैं अब ज्वालापुर की, जहां पर तिरंगा यात्रा का आयोजन किया गया। इस दौरान एसएसपी की अगुवाई में तिरंगा यात्रा निकाली गई। ज्वालापुर में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत पुलिस ने तिरंगा यात्रा रैली निकाली। इस दौरान एसएसपी हिमांशु वर्मा की अगुवाई में शहर भर में तिरंगा यात्रा निकाली गई। यात्रा शिवमूर्ति से शुरू होकर देवपुरा चौक, श्रीकुल, पुराना रानीपुर मोड़, चंद्र आर्या चौक और आर्यनगर शंकर आश्रम से होते हुए ज्वालापुर वापस पहुंची। इस मौके पर हिमांशु वर्मा ने सभी लोगों को अपने घरों में, में तिरंगा झंडा लगाने की अपील की। इस दौरान कार्यक्रम समाप्त होने जाने के बाद तिरंगे झंडे को सम्मानपूर्वक घर में रखने की बात भी कही गई। ब्रिटेन में बात अब लालकुआ की कर लेते हैं, जहां भव्य तिरंगा यात्रा निकाली गई। इस दौरान राज्य मंत्री अजय भट्ट की अगुवाई में यह तिरंगा रैली निकाली गई। लालकुआ केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट के नेतृत्व में तिरंगा रैली निकाली गई। इस दौरान केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कार्यकर्ताओं और आमजन से 15 अगस्त को अपने घरों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने की अपील की। इस तिरंगा यात्रा को संबोधित करते हुए अजय भट्ट ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर आज़ादी के अमृत महोत्सव को पूरा देश भर में एक जन आंदोलन में बदल दिया है। ये आंदोलन निश्चित रूप से राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए शुभ संकेत है। वहीं उन्होंने congress पर हमला बोलते हुए कहा कि आज़ादी में congress का कोई योगदान नहीं है। उन्होंने कहा कि 75 साल आज़ादी में शहीद हुए और उन्होंने कहा कि congress ने सिर्फ दिखावे के लिए ही राष्ट्रीय भक्ति का गुणगान किया है।
राजनीतिक पार्टी के लोगों के हाथ में तिरंगा है, हर जाति धर्म के लोगों के बीच हाथ में तिरंगा है। हमको जोड़ दिया है पुनः। हम जुड़े तो थे ही, लेकिन आज एकाकार दिख रहा है, पूरा देश एक दिख रहा है। ये मोदी जी ने कहा कि हम इस बार तिरंगा यात्रा निकालेंगे और लोगों ने हाथों हाथ लिया। कोई घर छूटा नहीं है इस बार जहां तिरंगा ना हो।
ब्रिटेन में बात कर लेते हैं अब हरिद्वार की, जहां HRDA ने अवैध निर्माण को सील किया।
हरिद्वार रुड़की विकास प्राधिकरण के अनाधिकृत रूप से विकसित कॉलोनी को सील किया। इस दौरान HRDA की टीम ने बहरादाबाद टोल प्लाजा के पास पहुंची। यहां पर कॉलोनाइजरों को पहले से ही टीम ने अवैध रूप से विकसित कॉलोनी का नोटिस थमा दिया था, लेकिन कॉलोनी संचालक ने विकास प्राधिकरण से बिना नक्शा पास कराए कॉलोनी निर्माण करा दिए, जिसके बाद HRDA के सचिव उत्तम सिंह चौहान ने बताया कि बिना नक्शा पास कराए टोल प्लाजा के पास कॉलोनी विकसित की गई, जिसको HRDA की टीम ने सील कर दिया है। जब तक नक्शा पास नहीं होगा तब तक कॉलोनी पूरी तरह से सील ही रहेगी। रिटर्न में बात कर लेते हैं चंपावत की, जहां सीएम PUSHKER SINGH DHAMI ने सीएम कार्यालय का शुभारंभ किया। इस दौरान सभी लोग अपनी समस्याओं को लेकर सीएम कार्यालय पर पहुंचे। मुख्यमंत्री PUSHKER SINGH DHAMI ने गोलज्यू मंदिर मार्ग पर गोरल चौक मैदान के पास मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय का शुभारंभ किया, जिसमें सीएम PUSHKER SINGH DHAMI ने चंपावत के विधायक और कैंप कार्यालय खुलने के बाद अब स्थानीय लोगों को अपनी समस्याओं को लेकर देहरादून नहीं जाना होगा। वे अपनी समस्या और मांगों को लेकर कैंप कार्यालय के माध्यम से सीएम तक पहुंच सकते हैं। जिसके बाद मुख्यमंत्री गोरल चौक मैदान में आयोजित रक्षाबंधन महोत्सव कार्यक्रम में शामिल हुए, जहां उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से शुरू किए गए अमृत महोत्सव के बारे में जनता से जानकारी साझा की। उन्होंने इस मौके पर अपने देश के वीर जवानों को भी याद किया। रिटर्न में बात अब नरेंद्र नगर की कर लेते हैं, जहां आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत tringa यात्रा निकाली गई। इस दौरान मंत्री प्रेमचंद्र अग्रवाल भी इस यात्रा में शामिल हुए। नरेंद्र नगर में आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ पर आज़ादी के अमृत महोत्सव को यादगार बनाने के लिए जोरदार तैयारियां की गई हैं। प्रदेश के कैबिनेट मंत्री और जिले के प्रभारी मंत्री प्रेमचंद्र अग्रवाल कार्यक्रम के दौरान नरेंद्र नगर पहुंचे, जहां उन्होंने प्राथमिक, उच्च प्राथमिक और हाई स्कूल, इंटर कॉलेज और महाविद्यालय के छात्र छात्राओं के समेत शिक्षक शिक्षिकाओं और पालिका कर्मियों के साथ बाजार के मुख्य मार्गों पर tiranga rally निकाली। इस दौरान पालिका अध्यक्ष राजेंद्र विक्रम सिंह पवार, वन मंत्री सुबोध उनियाल के जिला प्रतिनिधि विनोद गंगोटी और पालिका सभासद और पुलिस उपाधीक्षक रविंद्र कुमार चमोली शामिल हुए। 15 अगस्त में होने वाले ऐतिहासिक रैली और कार्यक्रम की जानकारी देते हुए सभी ने बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा लिया और आज़ादी के अमृत महोत्सव की 75वीं वर्षगांठ को यादगार बनाने की बात भी इस कार्यक्रम में कही गई।
बुलेटिन में बात कर लेते हैं अब अल्मोड़ा की, जहां congress ने तिरंगा, बीजेपी की तिरंगा यात्रा को लेकर निशाना साधा है। राज्यसभा के पूर्व सांसद प्रदीप टम्टा ने बीजेपी की HarGharTiranga यात्रा पर निशाना साधा। प्रदीप टम्टा का कहना है कि बीजेपी तिरंगा यात्रा के नाम पर लोगों से वसूली कर रही है, जबकि सरकार ये तिरंगा लोगों को मुफ्त में भी दे सकती है। अल्मोड़ा में प्रेस वार्ता करते हुए congress नेता और पूर्व राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा ने केंद्र की बीजेपी सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि कुछ लोग तिरंगा यात्रा के नाम पर देश में उन्माद फैलाने का काम कर रहे हैं, देश की एकता को खंडित कर रहे हैं, यही नहीं देश के लोकतंत्र को भी खत्म करने का काम कर रहे हैं।
कुछ ताकतें तोड़ रही हैं और जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है वो सार्वभौमिकता का, वो शांति का, वो प्रगति का प्रतीक है। और आज कुछ लोग उस तिरंगे के माध्यम से राष्ट्र में उन्माद फैलाना चाहते हैं। तो congress पार्टी ने कहा कि।
ब्रिटेन में अब आप बात कर लेते हैं पौड़ी की, जहां रेप के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पौड़ी जिले के सतपुली तहसील के अंतर्गत राजस्व क्षेत्र के एक गांव में युवती से दुराचार करने के वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने अनुसार पीड़ित और आरोपी दोनों एक ही गांव के रहने वाले हैं और अलग-अलग जाति से ताल्लुक रखते हैं। मामले में परिजनों की तहरीर पर राजस्व पुलिस ने दुराचार और एस सी एस टी संबंधित सहित सभी धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया, जिसके बाद राजस्व पुलिस ने पुलिस का काम नहीं करने के कारण यह मुकदमा डीएम के आदेश पर रेगुलर पुलिस को ट्रांसफर कर दिया। इस दौरान सीओ पीएल टमटा ने जानकारी देते हुए बताया कि राजस्व क्षेत्र के इस मुकदमे से में पुलिस पीड़ित के घर गई है और परिजनों के बयान लिए थे, जिसके बाद युवती का मेडिकल करवाते हुए मजिस्ट्रेट का बयान भी शामिल किया गया, जिसमें मेडिकल रिपोर्ट में युवती गर्भवती पाई गई है। युवती ने इस मामले में प्रार्थना पत्र दिया था, जिसके बाद परिजनों ने आरोप लगाया था कि आरोपी अब शादी से भी मना कर रहा है।
थाना सतपुली क्षेत्र का मामला है। तो दिनांक 28 सात दो हजार बाईस को मुकदमा पंजीकृत हुआ है, जिसमें अपराध संख्या एक बटे दो हजार बाईस, धारा तीन सौ चौहत्तर, पाँच सौ छह और S C S T act के अंदर मुकदमा दर्ज हुआ है। एक युवती, एक दोनों एक ही गांव के थे और उसने युवती से बलात्कार करके उसके पेट में।
बुलेटिन के आखिरी में बात कर लेते हैं देहरादून की, जहां पेपर लीक मामले में अब गिरफ्तारियों का सिलसिला अभी भी जारी है। बता दें कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पेपर लीक मामले में गिरफ्तारी का सिलसिला बढ़ता जा रहा है। उत्तराखंड एसटीएफ के ने नकल माफिया गैंग की अहम कड़ी को गिरफ्तार किया है। सरकारी नौकरियों के सौदागर कहे जाने वाले मास्टरमाइंड के मुख्य साथी तनुज शर्मा को लंबी पूछताछ और पुख्ता सबूतों के आधार पर गिरफ्तार किया गया है। एसटीएफ के मुताबिक गिरफ्तार आरोपी तनुज शर्मा देहरादून के रायपुर चौक का रहने वाला है और वर्तमान में उत्तरकाशी के राजकीय इंटरमीडिएट कॉलेज नेटवाड़ में शिक्षक के रूप में काम करता है। एसटीएफ ने आरोपी को पूछताछ के लिए बुलाया था और उसके बयानों के आधार पर उसे गिरफ्तार किया गया है। तनुज शर्मा ने पूछताछ में कई अहम राज खोले हैं। उनके बयान के आधार पर एसटीएफ ने सैकड़ों नकलची अभ्यर्थियों को चिन्हित कर लिया है और यह सभी लोग एक ही क्षेत्र के निवासी बताए जा रहे हैं। हमारी देवभूमि में भी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें AB star news.